हेलो नमस्कार साथियों साथियों हाईकोर्ट से सबसे बड़ी खबर है आज की सफाई कर्मी भर्ती परीक्षा को लेकर। साथियों कोर्ट का सफाई कर्मी भर्ती 2023 की चयन प्रक्रिया पर रोक से इनकार कर दिया। कोर्ट ने कहा कि हमने कोई रोक नहीं लगाई इस भर्ती पर। तो आइए क्या है सच्चाई जानिए। साथियों वीडियो में अंत तक बने रहना है। जयपुर हाई कोर्ट ने प्रदेश के एक सौ छिहत्तर नगरीय निकायों में तेरह हज़ार एक सौ चौरासी पदों पर हो रही सफाई कर्मी भर्ती की चयन प्रक्रिया पर रोक लगाने से इनकार कर दिया। कोर्ट ने कहा कि हमने कोई रोक नहीं लगाई, आप चाहे तो इसको इंटरव्यू के आधार पर ले सकते हो, चाहे चाहे आप लॉटरी के आधार पर करवा सकते हो। साथ ही प्रार्थियों को भी भर्ती प्रक्रिया में शामिल करने का निर्देश दिया है, लेकिन उनका चयन इस याचिका के निर्णय के अधीन रहेगा। जस्टिस सुदेश बंसल ने यह निर्देश मोहम्मद रईस की याचिका पर दिया है। मोहम्मद रईस की याचिका पर दिया है। साथियों अदालत ने स्पष्ट किया कि मौजूदा परिस्थितियों में पूरी भर्ती प्रक्रिया पर ही रोक लगाना संभव नहीं है। मामले की सुनवाई 18 अक्टूबर को होगी। याचिका में सफाई कर्मी भर्ती का प्रैक्टिकल एग्जाम व साक्षात्कार के आधार पर करने को चुनौती दी थी। प्रार्थी के अधिवक्ता डॉक्टर अभिनव शर्मा ने बताया कि पूर्व में ही सफाई कर्मी भर्ती प्रक्रिया लॉटरी के जरिए की गई थी। साथियों जो मोहम्मद रईस है उन्होंने याचिका दायर की कि ये लॉटरी प्रक्रिया के आधार पर नहीं होनी चाहिए, साक्षात्कार के आधार पर होनी चाहिए, और कईयों का कहना है कि ये लॉटरी के आधार पर होनी चाहिए। यानी मतलब दोनों हिस्सों की तरफ से कोर्ट में, हाई कोर्ट में जो याचिका दायर की गई थी तो उनके ऊपर 18 अक्टूबर को सुनवाई होगी। वहीं भर्ती नियमों का संशोधन किया था और उन्हें हाई कोर्ट ने भी स्वीकृति दी थी। पहले भी अदालत ने लॉटरी प्रक्रिया को सही ठहराते हुए कहा था कि सफाई कर्मी की भर्ती में न्यूनतम शिक्षा की जरूरत नियमों में नहीं है, केवल साक्षात्कार या अन्य माध्यम के जरिए भर्ती होने पर फर्जीवाड़े की संभावना रहती है। ये हम नहीं कह रहे साथियों, हाई कोर्ट का आदेश है। हाई कोर्ट ने कहा है, हाई कोर्ट कह रहा है कि यदि आप भर्ती को साक्षात्कार मतलब इंटरव्यू और इंटरव्यू और लॉटरी के आधार पर कर तो फर्जीवाड़े की संभावना अधिक रहती है। इंटरव्यू के आधार पर केवल साक्षात्कार या अन्य माध्यम के जरिए भर्ती होने पर फर्जीवाड़े की संभावना रहती है। इंटरव्यू के आधार पर फर्जीवाड़े की संभावना रहती है, इसको हाई कोर्ट ने कहा है। लेकिन मौजूदा भर्ती की नोटिफिकेशन जारी होने के बाद भी नियमों में बदलाव किया है। नोटिफिकेशन जारी होने के बाद भी नियमों में बदलाव किया है। तो साथियों यदि यदि 4 अक्टूबर, कितने 4 अक्टूबर को आचार संहिता लग रही है, कौन सी संहिता आचार संहिता लगने जा रही है, 4 अक्टूबर को आचार संहिता लग जाएगी। और यदि 4 अक्टूबर से पहले आपके एडमिट कार्ड जारी हो जाते हैं, एडमिट कार्ड जारी हो जाते हैं तो आपकी ये वैकेंसी दो हज़ार आचार संहिता लगने के बाद भी हो सकती है। पर अगर 4 अक्टूबर से पहले आचार संहिता से पहले अगर यदि आपके एडमिट कार्ड जारी नहीं होते तो ये वैकेंसी 2024 में होगी, अब नहीं होने वाली। तो साथियों, स्वायत्त शासन विभाग ने अभी तक इस पर कोई एडमिट कार्ड को लेकर कोई अपडेट नहीं दिया गया है। यदि आपके अब एडमिट कार्ड जारी हो जाते हैं तो चाहे आचार संहिता हो जाए तब भी आपकी ये प्रक्रिया पूर्ण कराई जाएगी। आप देख सकते हैं कि 4 अक्टूबर से पहले पहले आप कोशिश कर सकते हैं 4 अक्टूबर से पहले कैसे भी हालत में एडमिट कार्ड जारी कर। ओके दोस्तों, यदि वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना और ऐसी न्यूज़ के लिए अपने चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना।